हिंदू धर्म में देव उठनी एकादशी का अत्यधिक महत्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव उठनी एकादशी के रूप में जाना जाता है। भगवान विष्णु योग निंद्रा से उठते हैं, इसलिए इस दिन को देव उठनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। यह दिन सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। तुलसी की पूजा भी की जाती है। इस बार कार्तिक माह की एकादशी 12 नवंबर को मनाई जाएगी। देवउठनी एकादशी पर कुछ उपायों को करना बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी और श्री हरि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जीवन के कष्टों से राहत मिलती है, विवाह के योग बनते हैं, आर्थिक तंगी दूर होती है। देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करें। इस दौरान पीले चंदन या केसर या हल्दी से तिलक लगाएं। पीले रंग के फूल अर्पित करें। इस दिन तुलसी पूजा जरूर करें। ऐसा करने से विवाह में आ रही बाधा दूर होती है, वैवाहिक जीवन भी सुखमय होता है। कर्ज से छुटकारा पाने के लिए देवउठनी एकादशी के दिन पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाना आवश्यक है। इसके पश्चात शाम को वृक्ष के नीचे दीप जलाना चाहिए। मान्यता है कि इन उपायों को अपनाने से व्यक्ति को जल्दी ही कर्ज से मुक्ति मिल सकती है। देवउठनी एकादशी पर सुबह नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी मिला दें। स्नान के बाद पीले रंग के स्वच्छ वस्त्र धारण करें। ऐसा करने से श्री हरि प्रसन्न होते हैं, रोगों से मुक्ति मिलती है, मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इन उपाय को अपनाने से आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की रुकावटें समाप्त होती हैं और भाग्य का उदय होता है।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.